Hello guys, कैसे हैं आप? I hope सब बढ़िया होंगे। तो गाइस मैं आज आपके सामने लेकर आया हूं instagram की ऐसी ट्रिक जिसका यूज़ करके आप किसी की भी स्टोरी को देख सकते हैं और सामने वाले बंदे को ये भी पता नहीं लगेगा कि आपने उसकी स्टोरी को देख ली है। अब आप इस काम को करने के लिए मैं आप ट्रिक बताऊंगा, तो ये वीडियो पूरी देखना। तो गाइस आ गया हूँ अपने फ़ोन पे। यहाँ पे मैं एक स्टोरी को यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ मैं, जैसे कि मैंने ये स्टोरी को ऐड कर दिया है। अब इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। मैं मैंने ये स्टोरी पे लगा दिया है। अब इस वाली स्टोरी को मैं इस वाले फ़ोन में आपको दिखाऊंगा सीन करके, और इसमें आपको उसका जो सी-, सीन किसने किया है वो इसमें दिखाई नहीं दे। तो इसको करने के लिए मैं यहाँ पे इसको अच्छे से लोड कर लेता हूँ। मैं मेरे यहाँ पे स्टोरी लग गई है। अब मैंने इसको अच्छे से लोड कर लिया है। प्रेस करना है इस पर ताकि अच्छे से ये स्टोरी लोड हो जाए। अब यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे मैं इसको, इसका जो नेट है वो मैं बंद कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे नेट इसका बंद कर दिया है। अब मैं यहाँ से इस स्टोरी को देख लेता हूँ। मैं अब मैंने ये स्टोरी देख लिया है कि हाँ इस स्टोरी में ये था। अब मैं इसको हटा देता हूँ। मैं अब मैंने इसको हटा दिया है यहाँ से। अब मैं यहाँ पे देखता हूँ तो यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा कि किसने मेरी स्टोरी देखी है। अभी तक किसी ने भी मेरी स्टोरी नहीं देखी है, जबकि मैंने यही स्टोरी को दूसरे फ़ोन में अभी देखा था। तो ये गाइज ये थी फर्स्ट ट्रिक। अब मैं आपको इसकी सेकंड ट्रिक बता देता हूँ। अब गाइज मैं आपको इसकी सेकंड ट्रिक बता देता हूँ। मैं अब यहाँ पे मैं एक स्टोरी को लगा देता हूँ। मैं जैसे कि मैंने ये स्टोरी लगा दी है यहाँ पे। अब मैं यहाँ पे डन कर देता हूँ। मैं इसको, मैं मेरी ये स्टोरी लग गई है। ये यहाँ पे शेयर, ये स्टोरी मैंने जैसे कि अभी लगा दिया। अब जस्ट इतना कर देने के बाद यहाँ पे आपको डन कर देना। ये मैंने स्टोरी लगा दी, अभी मेरी स्टोरी लग गई है। ठीक है, अब ये मैंने स्टोरी लगा दिया। अब इसका, इस फ़ोन का काम ख़त्म हो गया है। अब मैं दूसरे फ़ोन पे आ जाता हूँ। मैं जैसे कि इस फ़ोन पे मुझे उस स्टोरी को देखना है तो यहाँ पे गूगल क्रोम को ओपन कर लेना और यहाँ पे आपको टाइप करना है स्टोरी सेवर। इसको सर्च कर देते हैं। इसको सर्च कर देने के बाद यहाँ पे पहली वेबसाइट पे आते हैं। पहली वेबसाइट पे आ जाने के बाद यहाँ पे आपका इस तरीके का इंटरफेस आएगा, डाउनलोड instagram स्टोरीज़। अब यहाँ पे आपको जिसका भी, जिस, जिस प्रोफाइल की आपको, जिसने अभी अपनी instagram को स्टोरी को अपडेट किया है उसका यूज़र नेम यहाँ पे आपको डाल देना है। मैं यहाँ पे उसका यूज़र नेम डाल देता हूँ अपना, जैसे कि मैं अपना यूज़र नेम डाल देता हूँ मिस्टर जैसे मैंने यहाँ पे अपना यूज़र नेम को टाइप कर दिया है, अब यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जस्ट इतना करने के बाद ये कुछ सेकंड में आपको ये कैप्चा मांगेगा, उसको कैप्चा को ओके करना है और I am not robot पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे कुछ सेकंड का आपको वेट करना है। वेट करने के बाद यहाँ पे स्टोरी आ गई है कि, कि कितनी स्टोरी मैंने लगाई, सारी स्टोरी यहाँ पे आ गई। जैसे कि मैंने एक स्टोरी लगाई है, अब यहाँ पे जाके आप उस स्टोरी को यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने क्या स्टोरी लगाई है। आप यहाँ से चाहो तो उसको अपनी गैलरी में सेव करके डाउनलोड कर सकते हो आप यहाँ से। अब मैं यहाँ पे जाके देखता हूँ कि किसने मेरी स्टोरी को देखा है, तो यहाँ से मैं देख लेता हूँ। अभी तक किसी ने भी मेरी स्टोरी को नहीं देखा यहाँ पे, जबकि मैंने अभी आपको गूगल पे जाके मैंने वो स्टोरी को दिखाई थी। तो गाइस ये थी सेकंड ट्रिक। तो गाइस मैं अब आपको थर्ड ट्रिक बता रहा हूँ कि कैसे आपको उसकी स्टोरी को देखना है। अब जैसे कि मैंने इसकी स्टोरी को देखना है, तो इसकी स्टोरी को देखने के लिए इसके बाद वाली जो स्टोरी है इसको देखना है आपको, ठीक है। इसको देखने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्वाइप करना है, इतना ज़्यादा स्वाइप नहीं करना है आपको, थोड़ा सा स्वाइप करना है। अब मुझे पता लग जाएगा इसने अपनी स्टोरी पे क्या लगाया है, बस इतने से मुझे पता लग जाएगा इसने ये लगाया इसकी स्टोरी को। अब ये हमें अच्छे से दिख गई है। अब बस दोबारा से बैक करना है और बैक आ जाना है। अब मैंने इस स्टोरी को देख लिया, इस स्टोरी में क्या था। तो अब हम यहाँ पे जाके देखते हैं कि वो स्टोरी को किसी ने देखा है या नहीं देखा है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे देखता हूँ कि किसी ने मेरी स्टोरी को देखा या नहीं देखा। तो यहाँ पे किसी ने भी मेरी स्टोरी को नहीं देखा, जबकि अभी मैंने आपको यहाँ से स्टोरी को देख कर बताया था। तो गाइस ये थी हमारी ट्रिक। अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगी है तो अपने फ्रेंड सर्कल में भी इस ट्रिक को शेयर कर देना, ताकि उनको भी इस ट्रिक के बारे में पता लगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा, वहाँ पे आपको सब्सक्राइब वाले बटन को दबाना है और घंटे वाले आइकन को प्रेस कर देना है, ताकि इन फ्यूचर कोई भी हमारी वीडियो अपलोड होती है तो सबसे पहले आपके पास हमारी वीडियो पहुँचे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक भी कर देना और कमेंट करके बता देना कि आपकी, आप कभी इस प्रॉब्लम को फेस करते थे या नहीं। Thank you guys.